बंदों Satguru चरण को करूँ सप्रेम प्रणाम। अशुभ हरन मंगल करन, धनी श्री देव चंद्र जी नाम। श्री Prannath निज मूलपति, श्री महराज सुनाम। तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूँ प्रणाम। पिया जी को पल पल करूँ प्रणाम। प्रथम लागू दो चरण को, धनिये न छुड़ायो खिन। लाख तली लालेड़ियाँ मेरे जीव के जीवन। इन पाँव तले पड़ी रहूँ, धनी नजर खोलो बातून। पलना वालूं निरखु नेत्रे मेरे जीव के जीवन, मेरे जीव के ही जीवन। धामधनी अक्षरातीत अपने दिल के अंदर विराजमान लाड़ के अनंत सागरों का रस लिए अपनी प्यारी अंगना इंद्रावती के दिल में विराजमान होकर उनके दिल को धाम दिल बनाया और उनके सिर पर ये कार्य दिया कि हे इंद्रावती, मैंने तुझे दर्शन दिया, तुझे बातें सुनाई, अब तुम अपनी और रूहों को वही सुख दो। श्री महामत कहे हक हुक्मे, जो तोहे कहे हक हुक्म, सो तू देख महामत, और कहो रूहन को जो तेरे तन वाहदत। तो तूने तो रस लिया और ले रही है, लेकिन अपनी और अंगनाओं को ना छोड़ो और उनको खिलवत की वो सारी बातें याद दिलाओ जो उनके साथ तीजी भोम पे तो हुई, परम धाम के हर पक्ष में होती ही रहती थी।
ब्रज और रास के बाद मूल मिलावे में फिर बहुत सी बातें हुई। उन सारी बातों की याद दिलाओ। और जब तुम याद दिलाओगी और उन्हें अपना घर याद आ जाएगा तो उन्हें तड़प होगी बिछोहा का, जो एक क्षण के लिए भी मुझसे जुदा नहीं होती थी। और अब उनका हाल ऐसा हो गया कि वो मेरे पास आना ही नहीं चाहती, वो जुदा ही रहना चाहती। ये एक अजीब सी बात। ब्रज में पूरी निद्रा थी, हम पूरी तरह से भूल चुके थे हर चीज, लेकिन फिर भी श्री कृष्ण जी के अंदर विराजमान राज्य का आवेश उस तन से वो एक क्षण के लिए भी जुदा होना नहीं चाहती थी। हमेशा उनके साथ ही रहती थी विध विध की लीलाओं के साथ। रास में भी आधी नींद तो उड़ा दी थी, मेरी पहचान कर ली थी, धाम की पहचान नहीं थी। उसके बावजूद उन्होंने मेरे साथ उसी तरह से लीला की जैसे परमधाम में करती थी, अंग सो अंग लगाए के। लेकिन इस जागनी के ब्रह्मांड में देखो उन्हें क्या हो गया। उनको इल्म से मैंने बहुत कुछ बताया, उनको उनकी पहचान दी, धाम की पहचान दी, अपनी पहचान दी, लेकिन ये सब के बावजूद वो मुझे मिलना नहीं चाहती। तो इंद्रावती, तेरे ऊपर ये जिम्मेदारी मैं दे रहा हूं कि तू उन्हें ऐसे जगा कि वो एक क्षण के लिए भी मेरा संग ना छोड़े। उनकी हालत तो यूं है कि बैठे मासूक जाहिर पर दिल न लगे इत, मासूक मुख देखन को हाय हाय नैना भी ना तरसत। याद करो सुंदर साथ, क्या परम धाम में हम राज्य के नैनों से अपने नैनों को एक क्षण के लिए भी जुदा करते थे? क्या हम उनके मुखार विंद की अतिशय शोभा, रंग, उज्ज्वलता, लालिमा के रस से कभी हम दूर एक क्षण के लिए भी रहते थे? ना। लेकिन यहाँ पर आने के बाद हम तो ब्रज के जैसे भी नहीं रहे, रास के जैसे भी नहीं रहे। जागनी का ब्रह्मांड और उनकी आत्माओं को जागकर परम धाम के अंदर पहुँच जाना है, लेकिन न उन्हें राज्य दिख, मैं दिख रहा हूँ। और उनका दिल तो सिर्फ़ माया में लगा हुआ है, मुझे भूल चुकी है पूरी तरह से। बैठे मासूक जाहिर, बातन में नहीं, जाहिरी रूप में बैठे हुए हैं। मैं इंद्रावती के धाम दिल में विराजमान हूँ, अपने आवेश स्वरूप से। वाणी भी आवेशित दे रहा हूँ आवेश से ही। मेरा हुक्म उनके साथ है और हुक्म को हुक्म है कि मेरे दो खास मलायक सेवक जब्राइल और असराफील हर घड़ी हर पल उनकी प्रदक्षिणा करते रहे। जब्राइल का काम ही यही है, हर ब्रह्म सृष्टि के की प्रदक्षिणा करते रहे। कुमत उनके अंदर प्रवेश न करने दें, उनके दिल को पाक साफ रखें, रोशन रखें और हर समय उनकी वकीली करें। उन्हें किसी भी प्रकार का कष्ट न आने दें। और मेरा जागृत बुद्धि का फरिश्ता उन्हें जागृत बुद्धि देगा, जिससे मेरे इलम को वो ग्रहण करके मेरे पास दौड़ी हो, हुई आ जाएँगी। आगे पीछे इश्क लेसी सब कोय, पर पहले जिनने लिया सोई सुहागिन होए। सुंदर साथ, आज कितनी कठिन हाल है। श्यामा जी को राजी ने पहले ही कह दिया था, कठिन हाल है रूहों का, पर तुम बिरचो जिन। श्यामा जी को कहा, रूहों के कठिन हाल से तुम उदास मत हो, भूल गईया उन्हें सुध नहीं, हांसी यही मोमिन। उन्हें सुध नहीं है, लेकिन मैं उन्हें सुध दूंगा, अपने जागृत बुद्धि के फरिश्ते को भेजूंगा, जागृत बुद्धि उनको अता करूंगा और उस जागृत बुद्धि के प्रकाश में वो मेरे ज्ञान से अपनी आत्मा को जगा लेंगी और उनकी अंतर्दृष्टि खुल जाएगी। आज हमारे प्यारे सुंदर साथ, हम सब अपने चारों ओर क्या जब्राइल और असराफील की उपस्थिति महसूस करते हैं? लेकिन करना चाहिए, करते नहीं। जागृत बुद्धि भर भर के राज्य के दिल का रस पिलाना चाहती है। जब्राइल दिल को पाक साफ रख के उस जागृत बुद्धि से राज्य के दिल का जब रस आता है तो वो उसे ग्रहण करती है। लेकिन जब्राइल और असराफील दोनों की उपस्थिति के बाद भी हमने माया को इस तरह से पकड़ रखा है कि अब उसे छोड़ने का दिल ही नहीं करता। बैठे मासूक जाहिर, श्री मिहिर राज का तन, मरु का जीव, जो दोनों हफ्सा में समाप्त हो चुके थे। मैंने स्वयं उनको खड़ा किया सुंदर साथ के लिए। यह उनके लिए सिखापन था कि विरहा की गति क्या होती है, कुर्बानी कहते किसे हैं। कुर्बानी जिसने अपना तन ही छोड़ दिया, फिर मैंने उसे अंग लगाया और मैंने उसे सब कुछ दिया, ऐसा हमारे प्रीतम राजी फरमा रहे। उतनी कठिन कसनी तपस्या कुर्बानी मैं सुंदर साथ से नहीं मांग रहा हूं। मैं तो सिर्फ उनको ये कह रहा हूं कि जो तुम धाम में देखा करती थी, हर घड़ी हर पल, कभी उन चरणों से अलग नहीं होती थी, नैनों से नैना हर घड़ी जोड़े रखती थी, मुखार विंद पे तुम्हारे नैन हमेशा बने रहते थे। आज मैं साक्षात इस तन के अन मेरे राज के तन, इंद्रावती की आत्मा और उस आत्मा के अंदर विराजमान मेरा अपना आवेश स्वरूप विराजमान है। इस ब्रह्मांड में तुम्हें ही अक्षरातीत कहलाने की शोभा मिली है और वो मैंने अपने हुक्म से तुम्हें दिलाई। और उस साक्षात अक्षरातीत के स्वरूप इस ब्रह्मांड में विराजमान है, उसके बावजूद मेरा दिल, सुंदर साथ का दिल राज्य को देखने का नहीं करता। बैठे मासूक जाहिर, Prannath अक्षरातीत इस ब्रह्मांड में हमारे अंगे संगे हैं। मैं इंद्रावती के अंगे संगे, इंद्रावती मेरा अंग, जो सौंपे अंग इंद्रावती को, ताए Prem खिलाऊं रंग। प्यारे सुंदर साथ, इंद्रावती के अंगे संगे हैं धामधनी अक्षरातीत राजी Prannath.
मैं इंद्रावती के अंगे संगे। और इंद्रावती राज्य के ही नूरी अंग है। बस तुम्हें उतनी कसनी कुर्बानी नहीं करनी, बस मात्र तुम अपने अंगों को इंद्रावती को सौंप दो। जो सौंपे अंग इंद्रावती को, ताए प्रेमे खिलाऊं रंग, उनको मैं इश्क से सराबोर कर दूँगा। इतना कहने के बावजूद सुंदर साथ देखो, हमारा दिल ही नहीं लगता प्रीतम के मुखारविंद का दर्शन करने का। उनके मुख को देखो तो सही, कितना सुंदर निलवट है पेशानी मस्तक, पूरा मुख चौक, मुखारविंद गौर उज्जवल गहरी लालक लिए हुए। वो लालिमा क्या है? ब्रह्म सृष्टियों का मुखारविंद की शोभा नीर सागर का प्रतीक है, जिसका रंग लाल है। और हर ब्रह्म सृष्टि राज्य के हर अंग में बसती है। और वो मुखारविंद में जब सब ब्रह्म सृष्टियाँ आती हैं तो ब्रह्म सृष्टियों की मुखारविंद की लालिमा गहरी लालक हो जाती है। मेरे मुखारविंद में मेरी प्यारी अंगनाओं, तुम अपना स्वरूप देख सकती हो। मेरे अंग अंग में, मेरे दिल में प्रेम ही प्रेम बहता है और उस प्रेम की लालिमा गौर मुखारविंद पर प्रकट होती है। और उज्जवल तो ऐसी है जिसमें किसी भी प्रकार का दोष नहीं, दोष रहित, गौर उज्जवल गहरी लालक लिए हुए, जिसके अंदर तुम अपना स्वरूप देख सकती हो और उसके बावजूद तुम्हें मेरा मुख देखने का दिल नहीं करता।
मासूक मुख देखन को हाय हाय नैना भी ना तरसत, जिस नैनों में मेरा स्वरूप परम धाम में अखंड रूप से अंकित है, वही परातम के प्रतिबिंबित तन के दिल में है, नैनों में है, दिखता नहीं। तो प्यारे सुंदर साथ, आज इंद्रावती की आत्मा धामधनी के आदेश से हम सबको सिखापन तो दे रही है, ये बता रही हैं कि तुम्हें मेरे जैसे कसनी करने की जरूरत नहीं, प्राण त्यागने की आवश्यकता नहीं, तन को छोड़ने की आवश्यकता नहीं। तुम्हें तो मात्र परम धाम में विराजमान अक्षरातीत के मुखारविंद में अपनी सुरता लगा देनी, यानी कि इल्म के द्वारा जो सागर सिंगार में, परिक्रमा में, खिलवत में हर अंग अंग का वर्णन कर दिया, उन अंगों को तुम अपने दिल में अंकित कर लो, बस ज्यादा कुछ नहीं करना। तन को तो बिल्कुल दुख नहीं देना, दुख ना दीजिए देह को, सुखे छोड़िए शरीर। तो बस आपको अपनी सुरता, ध्यान और चितवन के द्वारा मूल मिलावे में लगाकर मासूक के सुंदर मुखारविंद से जोड़ लेना है और पैदर पे उस मुखारविंद का दीदार और उस नैनों से झरते हुए इश्क के रस को पीते रहना है, उसमें झीलते रहना, बस इतना ही तो करना है। यहां पर हमारे पास चौसठ घड़ी है, आठ प्रहर। हमें तन से जो भी कार्य करना है करो, लेकिन दिल मेरे चरणों में रखो, ऐसा राज्य कह रहे।
और चरण पकड़ लेंगे तो राज्य के नैन कमल स्वतः ही मेरी आत्मा के नैनों में आ जाएँगे। जो कदी आसिक खोले नैन को, पहले हाथों पकड़े दो पाए, ए नैन अंग नूर जमाल के, सो आसिक से क्यों जाए। अब यहाँ हालत राज्य बयान कर रहे हैं। सुनने कान ना दौड़त मासूक मुख की बात। याद करो सुंदर साथ। परम धाम में जब राज्य अपनी मीठी रसना से मीठे वचन सुनाते थे तो हम सब सखियाँ लट्टू हो जाती थी। उनके मीठे वचन की माधुर्यता भरे रस में ऐसा डूब जाती थी कि उससे निकलना ही नहीं होता था। हर घड़ी हर पल दिल में यही भाव रहता था कि हम राज्य की बात सुनते रहे, सुनते रहे, सुनते रहे। कभी जी अघाता ही नहीं था, तृप्त ही नहीं होता था। लेकिन आज सुनने कान ना दौड़त मासूक मुख की बात, इश्क न जानो कहाँ गया जो था मासूक सो दिन रात। याद करो, अर्श की हकीकत में, वनों में, मोहलन में, सुबह छह बजे से लेकर रात्रि के नौ बजे तक। याद रखना सुंदर साथ, परम धाम में समय नहीं होता। ये तो मात्र उन इश्क की लहरों की, तरंगों की, किरणों का आभास देने के लिए एक एक परत खोलते जाते हैं तो वो ऐसे लगता है कि यहाँ की नजरों में मानो समय गुजर रहा हो। परम धाम में कोई समय नहीं। हम तो राज्य के चरणों में रहते हैं, उनके दिल में रहते हैं, उनके मुखारबिंद में रहते हैं, उनके हर अंग में रहते हैं और हम अपने माशूक से अरस परस रहते हैं। इश्क न जानो कहाँ गया, जो था मासूक सो दिन रात।
प्रेम की लीला में मगन रहना, मग्न रहना, यही एक ही तो काम था, वो भी छूट गया। रूह अंग ना दौड़े मिलन को, ऐसा अर्स खावंद मासूक। अब मेरे दिल में वो उमंग नहीं है, उत्साह नहीं है, उल्लास नहीं है, ऊर्जा नहीं है, प्रफुल्लता नहीं है कि उस ऊर्जा को लेके मेरी आत्मा का अंग अंग दौड़ पड़े अपने प्रीतम को मिलने के लिए, Prannath के शरण में आने के लिए। हमने तो सिर्फ मान लिया कि तारतम ज्ञान मिल गया है, अब मैं Prannath की अंगना हो गई, लेकिन किया हमने कुछ भी नहीं। करना तो पड़ेगा, उद्यम करना तो पड़ेगा। ऐसे सुंदर प्राण प्रीतम माशूक के मिलन को आत्मा का अंग अंग अपने दिल के साथ धनी के चरणों को पाने के लिए दौड़ पड़ना चाहिए, लेकिन हम करते कुछ नहीं। महबूब जुदागी जान के अंग होत नहीं टूक टूक। यहां हमें यह मालूम है कि मैं इस ब्रह्मांड में मूल परमधाम से बिछुड़ गई हूं। महबूब जुदागी जान के अंग होत नहीं टूक टूक, मेरे अंग टूट नहीं जाते। जो याद आवे एक कदम की तो तब ही जावे उड़ दे। अगर उन चरण कमल की निस्बत पहचान में आ जाए, चरण कमल की तली सुंदर गौर उज्जवल गहरी लालक लिए हुए, लाख तली लाल एड़ियां मेरे जीव के यही जीव। लाख तली की लाख में जो गहराई है, उसकी लीकों में जो गहराई है, राज्य का दिल बसता है।
और हम आत्माएँ उसी दिल में बसती हैं, यही तो निस्बत है। और राज्य के दिल के अंदर विराजमान अनंत संपदाओं, न्यामतों, निधियों जो इश्क से लबालब भरी हैं, वो सारे के सारे अनंत रूप से उस लाख में हैं और मैं उस लाख के अंदर विराजमान रस रूपी जल की जीव हूँ। वो रस ही मेरा जीवन है। सोचो, चरण तली बेली है और बेली से लगे हुए हम आत्माएँ फूल हैं और वो फूल बेल से जुदागी क्यों होती? ये चरण भई बेल और हम रूहें उस बेल की फूल है और यही हमारी निस्बत है। इश्क हमारा कहाँ गया जो दिल बीच था असल। अब सुंदर साथ आपसे धाम के धनी अक्षरातीत सवाल कर रहे हैं और तुम्हें जवाब देना होगा, मुझे जवाब देना होगा, हम सबको जवाब देना होगा। क्या इश्क हमारा कहाँ गया जो दिल बीच था असल, जो इश्क ही हमारा खान था, पान था, सऊर था, रस था, वो इश्क अब कहाँ है? इश्क हमारा कहाँ गया जो दिल बीच था असल, तिन दिलें सहूर क्यों छोड़िया जो विरहा न सहता एक पल। परम धाम में तो विरहा की कभी स्थिति ही नहीं थी। उस विरहा की रस दिखाने के वास्ते ब्रज में दिखाया बावन दिन, रास में अंतर्ध्यान के दौरान वो विरहा का एक तरंग दिखा दिया। परम धाम में तो विरहा है नहीं और ब्रज में हम न सह पाए, रास में हम न सह पाए, तो यहां कैसे हम सह पाते हैं?
और सहूर क्यों छोड़िया? सहूर सुंदर साथ, ज्ञान की बातें क्या करना? सहूर के मतलब होता है जागृत बुद्धि। निज बुद्धि का जो ज्ञान राज्य के दिल से निकलता हुआ ये ज्ञान को ग्रहण करने की शक्ति, विचारने की शक्ति को सहूर कहते हैं और वो जागृत बुद्धि होती है। और वो दिया हमें किसने? राज़ी ने खुद। जागृत बुद्धि दे दी, उसके बावजूद हमें देखना ही नहीं। तो क्या है? ये बहुत दुखमय स्थिति है। हमें माया का दुख नहीं है, हमें ये दुख है कि हम अपने प्रीतम से बिछुड़ गए। सत्य ये है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि हमें माया का दुख सता रहा है। माया का दुख तो कुछ भी नहीं है प्रीतम से बिछुड़ने के दुख के सामने। जो दिल से ये सहूर करें, जिस दिल ने जागृत बुद्धि को ले लिया और उससे राज्य के दिल की लहरों को, अखंड लहरों को देखना शुरू कर दिया। जो दिल से ये सहूर करें तो क्यों रहें मिले बिगर। अगर आप सहूर कर सकते हो तो आप धनी से एक क्षण भी मिले बिना रह सकते नहीं। अर्श बेसकी सुन के अजू क्यों रहें नींद पकड़। जब अर्श से हम बिल्कुल बेशक हो गए, हमें अपना आत्मा का स्वरूप, परातम का स्वरूप, धाम का स्वरूप, जुगल स्वरूप का स्वरूप, अर्श की हकीकत और मार्फत, इल्म की हकीकत, इल्म की मार्फत, इश्क की हकीकत, इश्क की मार्फत, जब वाणी के द्वारा राज्य ने अपने हुक्म से हमें दिया और जागृत बुद्धि दी, जो हमें इतनी शक्ति दे देता है कि हम वो सारी चीजों को अपने अंदर ग्रहण करके बेशक हो जाए।
तो अर्स बेसकी सुन के अजू क्यों रहे नींद पकड़? हमने माया को क्यों पकड़ रखा है? माया की औकात नहीं है कि ब्रह्म सृष्टियों को पकड़ सके, लेकिन ब्रह्म सृष्टियों ने माया को पकड़ रखा है। बातें सबे सुपन की, करें जागे पीछे सब कोए, पर जागे की बातें सबे सुपने में कबू ना होए। सोचो सुंदर साथ, जब हम यहाँ पर उदाहरण के तौर पे हम निद्रा में आ जाते हैं, हम एक स्वप्न देखते हैं और फिर जब हमारी नींद खुल जाती है, नींद से हम परे हो जाते हैं, तो हम सपने की बातों को याद करके कर सकते हैं। बातें सबे सुपन की, करें जागे पीछे सब कोय, पर जागे की बातें सबे सुपने में कभू न होए। लेकिन परम धाम में जो जागृत अवस्था की बातें हैं, इस स्वप्न में कभी नहीं होता। और यही करिश्मा है कि राज्य ने अपने इल्म से परम धाम की जागृत चीजों का बयान कर दिया। इस स्वप्न के ब्रह्मांड में, नींद की अवस्था में उन्होंने परमधाम के उन रहस्यों को खोल दिया जो कभी सपने में हो सकता नहीं था, और वो कर दिया। सो जरे जरे जागृत की, जरे जरे मने जर्रा जर्रा मतलब परमधाम के हर पक्ष की, राज्य के तन की, राज्य के दिल की, हर बात। सो जरे जरे जागृत की सब बातें होत बेसक, नींद रहत अचरज सो, आए दिल में अर्स मुतलक। आश्चर्य है कि नींद रहते रहते राज्य हमारे दिल में आ गए और हमें परमधाम की सब बातें सुना रहे हैं। सो कराई मासूके हम पे सब अर्स बातें सुपने, सब गुजरी जो हक हादी रूहों, सो सब करत हम आप में। सुंदर साथ ये चौपाई समझ आ रही?
राज्य ने इंद्रावती के माध्यम से परम धाम की हर जागृत बातों का खुलासा कर दिया। इस सुपने में सब अर्श बातें सुपने, अर्श की हर बात का, खिलवत की बातों का, हर लीला का, हर पक्ष का, सौंदर्य बातों के मीठापन का, माधुर्यता का खुलासा कर दिया इस स्वप्न के ब्रह्मांड में। सब गुजरी जो हक हादी रूहों, परम धाम में जो राज्य श्यामा जी और रूहों के बीच में अनंत लीलाएँ हुआ करती थी, इश्क रब्द के साथ, रंग परवाली की लीलाएँ, तीजी भूम की लीलाएँ, वनों की लीलाएँ, सागरों की लीला, जहाँ जहाँ दिल करता था हम जाते थे। आप याद करो, पुखराज पहाड़ में तीस दिन में फिर से मैं याद दिला दूँ कि न वहाँ समय है, न दिन है, न रात है, न मास है। ये मात्र उसकी तरंगों को समझने के लिए ये कहा जाता है। तो सुंदर साथ कोई गलत फहमी ना पाल ले। पुखराज पहाड़ पे तीस दिन में हम छह दिन जाते थे। पाटघाट जमुना जी पे एक दिन, पुखराज पहाड़ पे जहाँ से जमुना जी का उद्गम होता है वहाँ छह दिन। सोचो कि जमुना जी जब पुखराज पहाड़ के से चार धार सोलह धार होते हुए, अधबीच के कुंड से होते हुए, मूल कुंड ढपो चबूतरा से होते हुए मरोर खा के निकलती, उसके एक एक अंग को राज्य इस स्वप्न के ब्रह्मांड में हमें दिखा रहे। कृष्ण पक्ष में हम जाते थे पुखराज पहाड़ पर और छह दिन, यानी कि पुखराज पहाड़ के अंदर राज्य की अनंत शोभा विराजमान है और उस शोभा के हर किरण को, हर लहर को, हर तरंग को दिखाने के वास्ते हमें वो वहाँ ले जाते थे। सो कराई मासू के हम पे सब अर्स बातें सुपने, वो सारी बातों को इस स्वप्न में इंद्रावती के माध्यम से राजी ने कराया, हम रूहों को याद दिलाने के वास्ते, सुख देने के वास्ते।
सुंदर साथ, इस ब्रह्मांड में हम जागनी की बहुत सारी बातें करते हैं। ऐसे करो तो जागनी होगी, ऐसे करो तो जागनी होगी। सुंदर साथ, सारे सुंदर साथ आपस में मिलके क्या प्रेममयी बातें करते हैं। ये, ये करो, अपनी आत्मा को जगाओ, मैं भी जगाऊं तू भी जाग। धाम में तो ये वादा किया था, करते रहो करते रहो, यानी परम धाम को पूरा आत्मसात कर लो। सिंगार ग्रंथ के सभी चीज को आत्मसात कर लो। लेकिन हमसे होता तो कुछ नहीं। तो राजी ने क्या कहा? सुंदर साथ, कितनी मधुर सी बात है। जब याद तुम्हें मैं आऊंगा तब ही बैठोगे जाग। जागनी का मूल क्या? खाली तुम मेरी याद भर कर लो। जब याद तुम्हें मैं आऊंगा तब ही बैठोगे जाग। गए आए कहूं नहीं, सब रूहें बैठियां अंग लाग। परम धाम में तुम हमारी चरणों तले बैठी हो। आत्मा के माध्यम से परातम को संदेश पहुंच रहा है कि परातम सुपने में जो खेल को देख रही, इस खेल के अंदर जागे की बातों को देखकर बस मुझे याद कर ले। यहां पर आत्मा अपने मूल तन को, जुगल स्वरूप को, अपने स्वरूप को बस याद भर कर ले, कुछ नहीं करना। तुम पुखराज में नहीं घूम पाते, मत घूम। तुम मूल मिलावे में नहीं टिक पाते, दुख है कि तुम नहीं टिक पाते। चलो वो भी छोड़ो, बस अपने दिल में मेरी याद बसा लो। दूर नजीक सब याद में, अर्स आगू नजर। परम धाम दूर से दूर या नजीक से नजीक, सब याद में। सिर्फ राजी ये कह रहे हैं कि तुम बस हर घड़ी हर पल मुझे याद करो।
जो एक बेर करो मोहे साध तो दस बेर जी जी करूँ करके तुम्हें याद। वो मुझे याद करना चाहते हैं और हमसे कह रहे हैं, बस तुम एक बार मुझे प्यार से याद कर लो, बस बाकी तुम्हें कुछ नहीं करना, जो कुछ करना है मुझे करना है और मैं करूँगा क्योंकि तुम मेरी लाडली अंगना हो। क्या हम इतना भी नहीं कर सकते? हम इतने गए गुजरे हो गए हैं कि हम धामधनी अक्षरातीत अपने प्राण पीत प्रीतम खसम दूल्हा को याद ही न कर सके। ये क्या बात हुई? यहाँ के तन के नाते रिश्ते तो बहुत याद आते लेकिन धामधनी याद नहीं आते। ये क्या बात? तो सुंदर साथ, ये एक बहुत बड़ा सिखापन है। सो कराई मासू के हम पे, सब अर्स बातें सुपने, सब गुजरी जो हक हादी रूहों, सो सब करत हम आप में। अब इंद्रावती कहती हैं कि जो जो बातें हमारी परम धाम में हुई, अब उन बातों का खुलासा अभी इस चर्चा का विषय नहीं है, लेकिन आप सब इतने प्रबुद्ध हो कि सब जानते हो कि राज़ी ने क्या क्या कहा और हमने क्या क्या कहा। और वो उस खिलवत की गूंज कया उतरते हक ने, अलस्तो बेरब कुम, तब रूहें वले कया वले न भूले हम। क्या कहा था राज जी ने? अलस्तो बेरब कुम। क्या वो कुम की गूंज हमारे दिल के अंदर धड़क रही है? अलस्तो बेरब कुम, क्या मैं तुम्हारा खावन नहीं हूँ? क्या मैं तुम्हारा पालन नहीं करता? क्या मैं तुमसे प्रेम नहीं करता? क्या मैं तुम्हारा खसम नहीं हूँ? तो हम रूहों ने कहा, बेशक आप ही हमारे खावंद हो। ये क्यों भूल गया? बस इतना ही तो याद करना है कि वो मेरी आत्मा के खावंद हैं और इस याद से हम एक क्षण के लिए भी जुदा न हो। यही हमारी निस्बत है। तन के निस्बत हैं तो हैं, यहाँ के नाते, यहाँ के कार्य हैं तो हैं, लेकिन असल मूल कहाँ है? राज्य के चरणों। और उनकी याद हर घड़ी हर पल हमें बनी रहे, तभी कह देते हैं राज्य, हुआ जाति सुमरन जिनको अर्स अजीम जैसा सुख, जिसको परमधाम का याद आ जाती है, मेरी याद आ जाती है, तो परमधाम का सुख यहीं बैठे बैठे उनको मिल जाता है। निस्बत बका नूर जमाल, और यही निस्बत है अपने प्राण प्रीतम नूर जमाल से। अजू क्यों पकड़ रहे देह दुख। देह दुख के मतलब इस माया के प्रपंच में हम अपने आप को क्यों डुबाते हैं। इश्क मिलावा और है और मिलावा मारिफत, इल्मे लई कई लज्जतें, इश्क गरक वाहिदत। इश्क मिलावा और है। सुंदर साथ, ये थोड़ी प्यार भरी बातें हैं। अपनी सुरता अगर राज्य के चरणों में परमधाम में लगा सको तो ये बात अति मधुर और माधुर्यता के रस से भरी हुई। इश्क की हर लीला अर्श की हकीकत में होती है। परम धाम के अंदर हक जात है, वहदत है और इश्क है, निस्बत है, और हर लीला मूल में इश्क की ही लीला है। तो इश्क मिलावा और है। जैसे ही राज्य का इश्क की लहरें हमारे दिल में आने लगती है तो मैं अपने मूल तन में विराजमान हो जाती हूँ और वहां की हर लीला मेरे दिल के अंदर प्रवेश कर जाती है। इश्क मिलावा और है और मिलावा मारिफत। और जब राज्य के दिल में मैं बैठ जाती हूँ, जो सुराही हक की पीवना, मतलब राज्य के दिल का रस पीना है, जो सुराही हक की पीवना, सो इश्क हक दिल मिने, सो मोमिन पीवे कोई पैठ के और पिया न जाए किने। कोई नहीं पी सकता, सिर्फ ब्रह्म सृष्टियां ही उसकी अधिकारिणी है।
तो इश्क परम धाम में है और उसकी हर लीला इश्क रूपी है। और इश्क का मूल राज्य के दिल में है और दिल से उनके हर अंग में है। तो अंग में होने से वो हकीकत का स्वरूप हो जाती है और दिल में होने से वो मारिफत का स्वरूप हो जाती है। तो इश्क ही हकीकत है और इश्क ही मारिफत है और ये इल्म से इल्म की हकीकत और इल्म की मारिफत। इश्क मिलावा और है और मिलावा मारिफत। इल्मे लई कई लज्जतें इश्क गरक वाहिदत। और इश्क इल्म से परमधाम की हर लज्जत लेकर मैं राज्य के दिल में प्रवेश कर जाती हूँ, जहाँ इश्क ही इश्क भरा हुआ है। और मैं अपने स्वरूप को राज्य के हर अंग में देख पाती हूँ। ताथें बड़ी हकीकत मोमिनो, बड़ी मार्फत लज्जत, मोमिनो लीजो अर्स दिल में ए नेक हुक्म कहावत। अब ये मार्फत और हकीकत की लज्जत लेना ही तुम्हारा काम है। ताथें बड़ी हकीकत मोमिनो, बड़ी मार्फत लज्जत, मोमिन लीजो अर्स दिल में ए नेक हुक्म कहावत। अच्छा सुंदर साथ जी, अब राज जी एक और बात आपको बताना चाहते हैं, हम सबको बताना चाहते हैं। मैं यहाँ बैठ के आपको जब कहता हूँ कि आप आप, ये आप नहीं, हम सबकी बात है। जो कदी इश्क आवे नहीं तो मोमिन बैठ रहे क्यों कर, अर्स हक्सों बेसक होए के क्यों रहे अर्स बिगर। जब तक इश्क नहीं आता तो मोमिन भूला बैठ के नहीं रह सकता, वो निरंतर प्रयास करता रहेगा। वाणी के द्वारा राज्य के नक्शे शिख तक के हर अंग को अपने दिल के अंदर बसा लेता है और हर अंग इश्क का सागर है। अंग देखे जेते सूरत के, सो तो सारे इश्क सागर। हक गुण बाहर देखावत, इन बातों मोमिन का दर।
तो इल्म के द्वारा उन हर अंगों को जब मैं अपने दिल में बसा लेती हूँ तो स्वतः ही इश्क की लहरें आती हैं। और इस बात को करने के लिए हमें वाणी मंथन, मनन, पठन, गुनन, चिंतन और उस वाणी के ज्ञान से अब परमधाम देख और इश्क स्वतः ही आएगा। इश्क इश्क क्यों ना उपजे, पर रूहों करना सोई उद्यम। ये मेहनत तो करनी पड़ेगी। राह सोई लीजिए जो आगू हादिए भरे कदम। जिस प्रकार से राज्य ने अपने रसूल साहब और श्यामा जी के द्वारा हर चीज बताई, उस राह पर चलना है, हो जाएगा। पाक न हो ये इन पानिये, चाहिए अर्श का जल, नहाइए हक के जमाल में तब हो ये निर्मल। इसका सीधा साधा अर्थ है कि तन को धोने से जो यहाँ के जल से धोया जाता है, उससे पाक दिल नहीं होता। उसके लिए चाहिए अर्श का जल। अर्श का जल क्या है? वाणी। बादल बरस्या रू अल्लाह, बरस्या यानी जल आया। बादल बरस्या रू अल्लाह, ए बूंदे लई जो तिन, और कोई न ले सक्या बिना अर्श रूहन। राज्य की कृपा तो बरस रही, वाणी तो आ गई। 730 करोड़ लोग मनुष्य इस संसार में हैं, लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन लेने वाले कौन? मात्र ब्रह्म सृष्टियां। बादल बरस्या रू अल्लाह, ए बूंदे लई जो तिन, और कोई न ले सक्या बिना अर्श रूहन। आप कितने सौभाग्यशाली हो कि आपको ब्रह्म सृष्टि का खिताब मिल गया, लेकिन ये सीधा साधा अर्थ है। अब थोड़ी बात मैं बताता हूं, अपने दिल का के अंदर जो भाव उमड़ता है, अगर कहीं मैं गलत हो जाऊं तो मैं आपके चरणों में मुआफी का तलबगार हूं, माफ कर दीजिएगा।
वाणी राज्य के इल्म रूपी वचन है और यही जल है। ऐसा ही जल राज्य ने अपने हुक्म से Veda कतेब के ग्रंथों में पहले से लिखा दिया, लेकिन ये वाणी आने के बाद और ग्रंथों में कितना श्वास गुजार लोगे, तुम्हारा दिल पाक तभी होगा जब वाणी का जल लोगे। पाक न हो ये इन पानिए, चाहिए अर्श का जल, नहाइए हक के जमाल में। जमाल माने सौंदर्य, और उस सौंदर्य के अंदर अनंत गुण है, और उन गुणों को अपने दिल में लेते हैं तो हमारा दिल पाक हो जाता है। नहाइए हक के जमाल में, तब होइए निर्मल। यानी वाणी से ही हमारा दिल पाक साफ हो सकता है और कोई दूसरा उपाय नहीं है। पाक होना इन जिमिए और न कोई उपाय, लीजिए राह रसूल इसके, तब देवे रसूल पहुंचाए। और इस जिमी में पाक होना कोई दूसरा उपाय नहीं है वाणी के अलावे। और जो रसूल ने इश्क की राह बताई है, श्यामा जी ने जो इश्क की राह बताई है, उसको पकड़ लेंगे तो राज्य के चरणों में पहुंच जाएंगे। अब फिर वही समय की मर्यादा, बातें तो बहुत कहनी, ये प्रकरण बहुत गहरा है। आप सुंदर साथ स्वयं पढ़ें, स्वयं डूबें, स्वयं उसका रस लें। और मैं क्या कहूं, दो चौपाई बोल देते हैं। अब कहूं सरियत मोमिनो, जिन लई हकीकत हक। सुंदर साथ आप तो यहां जानते हो, पहले आता है शरीयत, फिर आता है तरीकत, फिर आता है हकीकत, फिर आता है मारिफत। सोचो, कर्म कांड से हम निकल जाते हैं, शरीयत से, उपासना कांड से भी निकल जाते हैं, तब हकीकत की सुगंध आती है और मारिफत का रस मिलता है।
यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि मोमिनों की शरीयत क्या है। अब कहूँ शरीयत मोमिनों जिन लई हकीकत हक, यानी पहले हकीकत लोगे तब तुम्हारे शरीयत क्या होगी, वो अब इंद्रावती कहती हैं कि अब मैं बताती हूँ। और उसके बाद हक के दिल की मार्फत और हक के दिल के अंदर जो अनंत रस है, ये तिन में हुए बेशक। और राज्य के दिल में प्रवेश कर जाने के बाद उस रस में ऐसे मगन भय, रस मगन भय, सो क्या कहूं, वो स्थिति तब आती। और एक और चौपाई है, बोल देता हूं, फिर कभी आपके दर्शन होंगे तो जरूर बातें करेंगे। बेशक होए दीदार कर, ले जवाब होए बेशक, यही मोमिनो मार्फत खिलवत कर साथ हक। अब इस चौपाई का आप स्वयं ध्यान करें, इसी चौपाई को दोहरा लें। बेशक होए दीदार कर, ले जवाब होए बेशक, यही मोमिनो मारिफत खिलवत कर साथ हक, खिलवत कर साथ हक। बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय, बोलिए श्री Satguru महाराज की जय, बोलिए श्री सर्व सुंदर साथ की जय।